हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। काफ़ी दिनों बाद हमारे चैनल पे आप वीडियो आप देख रहे होंगे। इसके पीछे की वजह यह है कि I was not feeling well, तो ओके थोड़ा सा बीमार चल रहा था मैं और अभी भी थोड़ा सा बीमार हूँ, बट स्टिल वीडियो बनाने लायक हूँ। सो, यहाँ पर हम आज बात करेंगे एक पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड जिसका नाम क्या है, RKEC project. इस पर्टिकुलर Share से रिलेटेड हम बातें करेंगे और हम जानेंगे कि एग्जैक्टली यहाँ पर इस पर्टिकुलर Share में है क्या एग्जैक्टली जो आ, मैं आपको इस पर्टिकुलर Share से रिलेटेड बातें कर रहा हूँ। और यहाँ से जो रिटर्न की बात करें तो यहाँ से भी आपके पैसे शायद डबल होते हुए नजर आ सकते हैं और मोर देन डबल होते हुए नजर आ सकते हैं, तो ऐसा कहना भी कोई बुरी बात नहीं रहेगी। तो कंपनी करती क्या है एक बार हम जान लेते हैं, एक बार जान लेते हैं कि कंपनी का यहाँ पर बिजनेस क्या है। तो यहाँ पर देखिए ये कंपनी जो काम करती है civil works and specialise marine works में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। यहाँ पर का जो रोड का कंस्ट्रक्शन होता है, बिल्डिंग, ब्रिजेस, फ्लाईओवर, सर्वे, ये जितने भी चीजें होती हुई दिखाई देती है जो ये कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ये ये कंपनी करती हुई दिखाई देती है। इसके अलावा बात करें कंपनी की तो प्रोजेक्ट एरिया की यहाँ पर देख सकते हैं company marine, offshore structure and road और सभी से रिलेटेड काम करती है। कंपनी के क्लाइंट की बात करें तो डिफेंस सेक्टर में रेलवेज, पोर्ट्स, अडानी, वेदांता, ये रा, राष्ट्रीय इस्पात निगम एंड इस इस एसर सॉरी, तो यहाँ पर जितने भी ये बड़ी बड़ी कंपनीज है सब के लिए ये काम करती हुई नजर आती है। ऑर्डर बुक भी कंपनी की अच्छी खासी है और यहाँ पर आ, सब कुछ यहाँ पर कंपनी से रिलेटेड यहाँ पर दे रखा है। मार्केट प्रेजेंस की बात करें तो यहाँ पर मोस्टली यहाँ पर जैसे आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात, उड़ीसा, राजस्थान, महाराष्ट्र, तो ओवरऑल सारे इंडिया में यहाँ पर इन्होंने काम किया है। ऑनगोइंग प्रोजेक्ट की बात करें तो यहाँ पर इनके कुछ सारे बहुत सारे प्रोजेक्ट भी यहाँ पर चलते हुए नजर आ रहे हैं। तो कंपनी ऑलरेडी यहाँ पर किससे रिलेटेड काम कर रही है, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड। और भारत की जब तरक्की की बात की जा रही है, बात की जा रही है कि भारत को आगे बढ़ना है आने वाले टाइम में, तो विदाउट इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं तैयार, इंफ्रास्ट्रक्चर वो हम इमेजिन नहीं कर सकते। और अगर हम बात करें RKE से, उसी प्रोजेक्ट में लगी हुई है, उसी काम में लगी हुई है, तो कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर Share, ये छोटे छोटे जरूर Share है बट इनको फायदा होता हुआ नजर आएगा। अगेन 168 करोड़ रिस्की स्टॉक्स है, ओके, छोटा माइक्रो कैप कंपनी है, बट आप इसकी जो परफॉर्मेंस वगैरह देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये Share के बताने के पीछे का रीजन क्या है। 81% का डेट भी है। और पी की बात करें तो कंपनी का पी 16 का है, इंडस्ट्री का 37 का है, कहीं ना कहीं सस्ता नजर आता है, बट पी के बेसिस पे कभी Share नहीं लेना चाहिए, ऑलरेडी मैं बार बार बता चुका हूँ। यहाँ पर देखिए हाई 77 का लगाया था और उसके बाद Share यहाँ पर गिर के अभी 70 पे आ गया है। और इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो 80 रुपये के आसपास की है, जो कि एक ट्रू वैल्यू मानी जाती है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हैं, यहाँ पर कभी ये Share एक सौ अस्सी रुपये के आसपास हुआ करता था, इसके बाद गिर के यहाँ पर चल रहा है।
कंपनी के बारे में और बात करें तो यहाँ पर इनके रिजल्ट देखिए, कंपनी के अभी फिलहाल में रिजल्ट आए थे तो 97 करोड़ रुपए के आसपास की यहाँ पर सेल्स थी कंपनी की। और यहाँ पर मार्जिन देखिए 18% के थे, जो कि क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे हाईएस्ट एवर थे। कंपनी का यहाँ पर प्रॉफिट देखिए 9 करोड़ का है, जो कि कब यहाँ पर एक बार जरूर आता है, उसके बाद यहाँ पर कभी नहीं आया, तो हाईएस्ट एवर यहाँ पर कंपनी का प्रॉफिट भी है। ईपीएस कंपनी का अच्छा खासा यहाँ पर नजर आता है और ईयरली बेसिस पे कंपनी लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट यहाँ पर जनरेट कर रही है। रिजर्व्स कंपनी के पास 124 करोड़ रुपीस के आसपास है और यहाँ पर इनकी बोरिंग भी यहाँ पर देखिए कम होती हुई नजर आ रही है, एक पॉजिटिव सिग्नल है। और यहाँ पर कंपनी की कैश की बात करें 33 करोड़ रुपीस के आसपास का कैश भी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो अच्छी खासी शेयर होल्डिंग पैटर्न है। अगर आप यहाँ पर देखना चाहते हैं तो यहाँ पर मार्केट मोजो एक साइट है, आप यहाँ पर जाएंगे, ओके, तो यहाँ पर आपको इस साइट पे आ, इस पर्टिकुलर Share का नाम आप डाल दीजिएगा, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा कि ये कंपनी की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो क्या शेयर होल्डिंग पैटर्न है, क्योंकि काफ़ी बार यहाँ पर दिखाई नहीं देता। तो इस केसेस में आप यहाँ पर सर्च करके यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर कंपनी का क्या एग्जैक्टली चलता हुआ नजर आ रहा है। तो थोड़ा सा I think ये परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो कोई इशू नहीं है, बट आ, आ, मैंने देखा है यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा खासा है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर Share से रिलेटेड, ओके, और क्या ये Share लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, तो देखिए ये Share यहाँ पर जब ये फिफ्टी रुपीज़ पे था और इसका हाई आज का आज देखेंगे सेवेंटी सेवन रुपीज़, तो फिफ्टी रुपीज़ पे यहाँ पर जो हमारा Whatsapp group है उस पर मैंने यहाँ पर डाल दिया था और फिफ्टी से सेवन यहाँ पर अगर बात सेवेंटी सेवन अगर मैं यहाँ पर कैलकुलेट करके दिखाऊं तो ये तीन दिन के अंदर अंदर यहाँ पर ये Share ने कितने परसेंट के रिटर्न दे दिए, लगभग फिफ्टी थ्री परसेंट के यहाँ पर रिटर्न आपको मिल चुके हैं। तो आप चाहो तो आप यहाँ पर Whatsapp group में हमारे ऐड हो सकते हैं। Double eight six zero five four zero five zero one और eight one six nine two six one zero three seven ये कॉन्टैक्ट नंबर है, कॉन्टैक्ट कर लीजिए, Whatsapp group में ऐड हो जाइए। One thousand rupees per month की फीस है जो कि बहुत ही मिनिमम है, उसमें अच्छे अच्छे स्टॉक्स यहाँ पर डाले जाते हैं। प्लस में हमारा एक कोर्स, आप देख रहे होंगे कि हमने ये Share चुना है, इससे पहले और भी बहुत सारे बेहतरीन Share चुने हैं। तो उन Share के चुनने के पीछे का रीज़न क्या है? उन Share के चुनने के पीछे का रीज़न है ये स्टडी। आप अगर इस कोर्स को कर लेते हैं, मुझे नहीं लगता कि इसके बाद आपको कोई भी कोर्स करने की ज़रूरत पड़ेगी। सिर्फ और सिर्फ आप फिर अपने एक्सपीरियंस के थ्रू यहाँ पर मार्केट से इतना पैसा छाप सकते हैं जिसकी कोई अंदाज़ा नहीं है। और हर तीन महीने में आप ऐसी स्ट्रेटेजी बताऊंगा जहां पर आप पैसे बार बार बनाते हुए नजर आएंगे। तो कोर्स की फीस कितनी है? वन टू वन कोर्स होगा, आपको एक एक करके क्लासेस दी जाएगी। पंद्रह हजार रुपये कोर्स की फीस है, जहां पर टेक्निकल बेसिक्स टू एडवांस सिखाया जा रहा है, रिसर्च और फंडामेंटल्स, ये मेन चीजें हैं। एक बार आपने सीख ली, किसी का मुंह देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven contact कर सकते हैं ताकि आपको यहाँ पर चीज़ें पता चले। चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि यहाँ पर हम इतनी मेहनत से वीडियोस बनाते हैं और अच्छे नहीं है, बट स्टिल हम यहाँ पर I am not feeling well, but still I am making video, तो कहीं ना कहीं आपसे प्यार है इसलिए यहाँ पर वीडियोस बनाई जा रही है। अब बात करते हैं यहाँ पर इससे रिलेटेड। तो कंपनी यहाँ पर देखिए शेयर अच्छा खासा यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर पोस्ट कर दिया गया था, अच्छे खासे यहाँ पर रिटर्न दे चुका है। एक हाई लगाने के बाद चीज़ें यहाँ पर नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर दोबारा ये शेयर 66 का लेवल यहाँ पर एक मेन लेवल है, इस चीज़ को याद रखिएगा। ये जो लेवल है ये थोड़ा सा मेन लेवल यहाँ पर नजर आता है 66 का, क्योंकि आज भी नीचे आके चीज़ें फिर ऊपर गई और फिर यहाँ पर ये क्लोज होती हुई दिखाई दी है। अगर ये इसे होल्ड करता है तो यहाँ पर एक अच्छी खासी बाइंग आके चीज़ें और ऊपर जा सकती है, बट इसे होल्ड नहीं करता तो चीज़ें यहाँ पर नीचे आ सकती है। और अगर नीचे आती है और ये शेयर दोबारा 50 और 55 रुपीज़ के आसपास आपको मिलता हुआ नजर आता है, या फिर हम बात करें हाँ 55 और 60, 56 के आसपास मिलता है, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी। इस अपॉर्चुनिटी को आप ग्रैब करेंगे तो सबसे पहला टारगेट यहाँ पर 117 का है। दूसरा टारगेट यहाँ पर है जो कि अभी भी अगर हम बात करें 98% का यहाँ पर टारगेट दिखा रहा है, जो कि इसका ओवरऑल हाई की बात करें तो ओवरऑल हाई है इसका। कभी 2018 में ये यहाँ पर आया था। तो देखिए शेयर को सबसे पहले यहाँ पर एक राउंडिंग बॉटम बना के यहाँ पर जाएगा, फिर उसके बाद दूसरा राउंडिंग बना के यहाँ पर जाएगा। बट इसके लिए क्या टाइम लगेगा, ऑब्वियस सी बात है टाइम लगेगा और अच्छा खासा टाइम लगेगा, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो मेरा ये पूरे साल का टारगेट है कि यहाँ तक आपको ये 98% के टारगेट यहाँ पर मिल जाने चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी ये शेयर यहाँ पर फिफ्टी परसेंट के आसपास भाग चुका है। तो इसलिए मैं इसे यहाँ पर आ, अभी कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ, बट यहाँ पर ये शेयर धीरे भागता हुआ नजर आएगा। थोड़ा सा अगर नीचे आ जाता है तो यहाँ पर ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेंगी। और ये अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर कैसे दिखाई दे रही है, उसके लिए जब आप यहाँ पर इस क्लास को ज्वाइन करेंगे तो आपको मैं बताऊंगा कि यहाँ पर क्या देखना है इस पर्टिकुलर शेयर में, इस चार्ट में, कि यहाँ पर ही एक अच्छी खासी बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर नजर आ रही है और यहाँ पर क्यों नजर नहीं आ रही, तो यहाँ पर क्यों अच्छी नजर नहीं आई, यहाँ ही क्यों नजर आ रही है, वो आप समझ पाएंगे। और जब यहाँ पर आप समझ पाएंगे तो हर एक शेयर को जब भी खरीदेंगे तो हमेशा प्रॉफिट में ही निकलेंगे, लॉस में नहीं निकलेंगे, इस चीज को याद रखिएगा। तो यहाँ पर इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करके कोर्स प्लस में Whatsapp group को ज्वाइन कर लीजिए ताकि चीज़ें समझ में आए। जब चीज़ें समझ में आएगी तो पैसा अपने आप बनेगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जितना हो सके प्यार दीजिएगा ताकि आपको इस तरीके की वीडियो मिलती रहे। Thank you so much, God bless.